पीपल का एक पत्ता बावन हजार ब्रहमन की साथची कराता है वह ध्यान देना अच्छा एक बात बताईए कि कई लोग कहते हैं कि कई कई तुम जहां जहां जाते हैं जिनके सरीर में इसे इसे लोग घूमते हैं और घूमने के बाद कि तेरी कुल देवी तुस्से रूड गया वो देवता रूड गया परमात्मा रूड गया तो आप कैसे पेचन होगे कि भगवान आप से रूड गया आप कैसे जान सकते हो कि भगवान आप से रूड गया हमने देवी जी को दोग नहीं लगई तो देवी जी नाराज हो गई हमने पिता जी को दोग नहीं लगई करते हैं बहुत ध्यान देना इस बात पर कभी अहीत नहीं करेंगे देवता अगर नराज होते हैं तो किसी का भोजन पानी बन नहीं कर देवता नराज होते हैं तो किसी का खाना पीना बन नहीं करवा देवता अगर नराज हुए हैं पर आपको मालूम करना है कि देवता मुझ छुड़वा देखते हैं क्या छुड़वाएंगे रोज मंदिर जाती है रोज माला उठाकर जाब करती है रोज गीता जी का पाट करती है रोज दिया लगाने जाती है चार दिन पांच दिन छे दिन दस दिन आगर आप दिया लगाने नहीं गए मंदिर नहीं गए पूजन न सभी नाराज हैं कि इसलिए मेरा मुँ नहीं देखना उससे नहीं नाराज है नहागा लच्पीन सबसी700 पद्रवारे देख değil तुम्हेर भगवार ने जब दिए था उसको सत कर्म में नहीं लगाया यह द्न ऐक पहली वाली Wikipedia के न方 हीथि शरीब चले और तुमारी तुम्हारे ईधित मोगं को बस उत्तह कर लो के इत्ती बाथ मिलोग याद कर लोगे लेको आने वाले समय में 2-1 साल में तो तुम हम इत्ती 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 निकाल लोगा नें तो दोड़ा तो यहां समझ में तुपाए लगे तो शरी कि कथा अंदर गई तो एक बार पहले कथा में इससे पिछले वाली में की थी साथ से पहले वाले में की तुमारी तुमारे घर में चले और तुमारा सरीर चले तब तक सारा दान उन्न भजन तीरत सब कर लो और क्योंकि तुमारी घर में चलेगी तभी तुम दान कर सकोगे सतकर्म कर सकोगे भजन कर सकोगे सरीर सही होगा तो तो तीरत कर सकोगे अब सरीर पूर्णिमा की रातरी को अपने हाथ में लेकर अपने नैनों से लगाकर शरीर पर से स्वयम उतार कर उसको दरवाजे के पास रख दीजिए पूर्णिमा की रातरी को पूर्ण होने पर उस चावल को दूसरे दिन सूंक बैते हुए पानी में डालता है महाराजा कितने भी लोग से घरसित हो गए पीपल का एक पत्ता बावन हजार ब्रहमन की साक्षी कराता है महाराजा वो ध्यान देना पीपल के ब्रक्ष में स्वयम नारेन का मेरे कृष्ण का वास है स्वयम भगवान गीता के अंतरकत कहते हैं कि में पीपल का भ्रक्ष हूं नारेन बावन हजार अब्रहमनों का वासा एक पीपल के पत्ते में होता है और आपको पहले भी कथा में कहा बेट गाए ब्रहमन बहन के सब काल अलाहरन करने मादे ओ रोग शीव का समरण करो कई माताइं करती हैं गुर्देव हमारे यह पर शंक्तर भगवान का शिवलिंग नहीं है तो कि हम बजार से लिया आए और हमारे यहां पर शिवलिंग है तो वह बड़ा है तो क्या मुसको पीपल के पेड़के नीचे छोड़ी आए शिवलिंग ह तो पूजन करो, नहीं है, तो भगवान का जब इसनान कराओ, ठाकुर जी का कराओ, देवी जी का कराओ, जो तुमारे घर में भगवान है, उनका जब पूजन कराओ, तो पूजन कराने के बाद में जब उनका इसनान कराओ, इसनान कराते समय, थोड़ा सा भाव, यही प्रग तो देवताओं को बढ़ाने की जरुवत नहीं है, कारण क्या है, तुम तो कर लोगी सेवा, तुमसे तो सज्जाईगा, पराने वाली पीडी करेगी, घर में सेवा उतनी ही करना, उतनी ही दखना, जितनी तुमसे बन रही हो, तुमारे जाने के बाद घर के बव बेटा चेटी रहे ही, ज्यादा सेवा को बढ़ा दियागा, सिरी सिरा, सिरी सिवा, नमस्तु definite,An terrorism, यह करकर आओ, जितना तुम पूजन को सेवा को भजन को किरतन को जितना हवा बनाओगे जितना डराओगे लोगों को वो उतने दरेंगे, उतने डरेंगे, सेवा को भजन को पूजन को कभी डराने का केंद्र मत बनाओ ये तो भगवान की मस्ती का आनंद सुख है लोटा भरके पानी लिए अगर चड़ा रहे हो संकर जी के मंदर में जाकर जल चड़ा रहे हो थोड़ी गलती हो गई भगवान से कह देना तुम ही ने सिखाया है हो गई तो ह नहीं जानते थे अब दीरे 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 लोगों को श्युमहा पुराण सुनते सुनते मालूम पढ़ रहा है कि संकर की कैसे पूजन करना चाहिए बेल पत्री कैसे चड़ाना चाहिए जल कैसे चड़ाना चाहिए धातूरा कैसे चड़ाना चाहिए चंदन कैसे चड़ाना च रही हैं ंचन्द्रदेव ले वगवान हैं संकर तर की अराध्वना का टिस्व और निर्मान करे महाराजी स्यु महापुर्यां की कत़ा में एक q beiden को तब उसके जीवन में उत्तर गया था उसको परिमत्म मिल गया बिंदूग की धर्मपतनी चंचुला देगा बारवाद कथा में आया आया बारवती जी ने उससे शु महापुराण की कथा करो क्या करती थी वो चंच्पला काशी में जाकर उसने करा क्या था पती के जाने के बाद बिंदुक जो पानी में डूब कर मर गया प्रेथ योनी में चला गया पहले भी कथा में कहा पानी में डूब कर मरा हुआ व्यक्ति सर्पके डसे से मरा हुआ व्यक्ति और इस्तरी के हाथ स या इस्त्री के चक्कर में मरा हुआ वेक्ति ना तो देव योनी में जाता है ना तो बेकुंठ जाता है ना नर्क जाता है वो तो बीज का प्रेत बनकर भटकता रहता है उसकी गती नहीं होती उसका मोक्ष नहीं होता चंचुला देवी को लगा था मेरे मेरे पती को मोक्ष तो उसने करा क्या था यहां कि वह कशी पहुच गई लेए इसा क्या चंचुला देवी तो दिन राट फेषन में लगई रहती थी कभी पती ने अगर धन लाकर दिया तो जादा सी जादा पैसा वह खाने-पीने मुझार कभी नहीं उसने दान करा कभी नहीं धर्म करा कभी पुन्य नहीं करा कभी सतकर्म नहीं करा कभी कई सत्संग में नहीं कई कथा में नहीं कई भजन नहीं भजन में नहीं पोची फिर उसने करा क्या बच्पन में किया गया कर्म व्यक्ति को कप राप्त होता है यह चंचुला द बच्चों को इस चीज के लिए डाटते हो सायद। बच्पन का किया हुआ पुन्य चंचुला देवी के कहां काम आया हो देखिए कि पुन्य नहीं कर ता चंचुला देवी, आधके खेल कर रहा है। निस्य जगा पर काम चंचुला दिवी 6 वर्शे की कज्जन बिन्दुक प्रहाम्मन प्रहिंदुक या चंछुला दिवी भॉजन हते समय तोcm भॉजन गया सभात उसको तोड़ लेती थी चंचुला चे वर्शे की चंचुला उसको तोड़कर गोल बना कर चप्टा करती थी दूसरी लोई को गुमा गुमा कर जो मा संकर जी के मंदिर में संकर जी को जल चड़ाने जाती थी उस लोई को वेसा रखकर गोल बना कर पिंडी बना कर उस आठे का पिंडी बनाती थी और मा से करती थी मा देखो तुम जिस मंदिर में संकर जी क बढ बनाती рук छोटी छोटी लोज़ के चोटे चोटे छोटे चोटे से हमीगी हम धी वना गपोरश चोटा सा बच्चा लोग लेकर विट गया गुमा रहाएं चिडिया वना रहा जोड रहाएं चण चुला रेफी हमें करें कई लोगों ने अर्दनारिश्च्वर सुरूप का फोटो कभी घर में नहीं लगता कौन सा फोटो जम के बोलिये जला अर्दनारिश्च्वर भगवान शंकर का अर्दनारिश्च्वर सुरूप का फोटो घर में कभी नहीं लगता कभी नहीं लगता कि मंदिर में आप लगा सकते हो पर घर मे भगवान शंकर के अर्दनारिश और सुरुप का दर्शन करकर ब्रह्मा जी व्रांती में पड़ गए तब भगवान शंकर ने का ब्रह्म देओ अब सुरुष्टी की रचना करो ब्रह्मा जी ने अपनी जंगहा से मनु और सतुरुपा को प्रगट करा और उसके द्वारा जो स प्रसुती दक्ष प्रजापती के साथ में प्रसुति का विवां हो गया मताप्रसूति के घर्व से 60 कण्याओं ने जनम निया याय叹्य कितनी बेटों ने जनम दिया, बेटों को संत बना दिया, देवरिशी नारद, दक्षि प्रिजापती, क्रोध में आकर शराप दे दिया, नारद में तुम्हें शराप देता हूँ, तुम्हें एक जगा पर नहीं टिक पाऊ, अब भगवान, शिरी सिवाई, नमस्तु भ्याम, शिरी मेरे घर में एक बेटी का और जनम हो जाए, इसी कृपा कर दीजिए, मेरे घर में एक बेटी और हो जाए, सोयम जगजन्नी जगदंबा बोली, तेरे घर में साथ लड़कियों का जनम हो गया, और तु लड़की मगरा, आज का व्यक्ति होता, तो बेटी के जनम के बात में तो क्या मंताख अरे बोलको उती है शुमहापुराण की कथा किती है बेटा एक कुल को तारता और वेटी की गधोन क पर सास्त ludzie के रीति है बेटा जनम लेता है तो खुंह नगाड़े बसते हैं धोल बसते हैं और वेटी जनम लेती है तो मा पलक्रोमन पर ships & कि याद याद रखिए बेटा भाग्य से पेदा होता है पर बेटी के लिए बाप का सोग गुना भाग्य इखटा करना पड़ता है तब जाकर बेटी का जनम होता है और याद रखिए बेटा एक बार अपने माबाप को दुखी देख सकता है पर बेटी कभी अपने माबाप को दुखी नहीं देख सकता है बेटी नहीं देख से दुनिया के लोग करते हैं बेटी की विदाई में सबसे ज़्यादा मा रोती है पर्शिव महापुरान की कथा करती है बेटी की विदाई में जितना बाप रोता है उतना मा नहीं रोती क्योंकि बेटा मा को प्री होता है और बेटी बाप को प्री होती है क्योंकि बेटी के बिना बाप अद्धूंगा है